priyanka chopra के घर में आई सीलन, छोड़ दिया एक सौ पैंसठ करोड़ का बंगला। ग्लोबल स्टार priyanka chopra अपने पति Nick Jonas के साथ अमेरिका के लॉस एंजलिस में रह रही हैं। अब उनके ड्रीम हाउस को लेकर बड़ी खबरें सामने आई हैं। बताया जा रहा है कि कपल ने मुश्किलों का सामना करने के बाद इस घर को खाली कर दिया है। इतना ही नहीं, उन्होंने इस घर को बेचने वाले शख्स पर मुकदमा भी ठोका है। रिपोर्ट्स के मुताबिक priyanka chopra और Nick Jonas ने साल 2019 में इस घर को 20 मिलियन डॉलर यानी लगभग एक सौ सड़सठ करोड़ रुपए में खरीदा था। इस प्रॉपर्टी में वाटर डैमेज के चलते कपल और उनके परिवार को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था। पानी की वजह से घर के अलग-अलग हिस्सों में सीलन और काई लगने लगी और समस्याएं पैदा होने लगी। कपल ने अपने मुकदमे में कहा है कि ये चीज लोगों के स्वास्थ्य पर असर डाल सकता है। आपको बता दें कि इस लग्जूरियस प्रॉपर्टी में सात बेडरूम, नौ bathroom, temperature control wine cellar, chef kitchen, home theatre, bowling alley, spa और स्टीम शावर, जिम और बिलियर्ड रूम हैं। कपल ने मई 2023 को घर बेचने वाले सेलर पर मुकदमा किया था। इसके मुताबिक प्रॉपर्टी को खरीदने के बाद से ही इसके पूल और स्पा में दिक्कतें आने लगी। वाटरप्रूफिंग की मुश्किलों के चलते घर के हिस्सों में काई की समस्या और दूसरी मुश्किलें खड़ी हो गईं। इसमें यह भी कहा गया है कि घर के डेक पर बारबेक्यू एरिया में भी पानी लीक होने की दिक्कत सामने आने लगी। प्रियंका और निक इस समस्या की वजह से हुए नुकसान की भरपाई की मांग कर रहे हैं। रिपोर्ट्स की माने तो मुकदमे में कहा गया है कि कपल को रिपेयर का पैसा वापस मिलना चाहिए। इसके अलावा जो भी नुकसान उन्होंने उठाया है उसकी भरपाई होनी चाहिए। कहा यह भी जा रहा है कि प्रॉपर्टी को रिपेयर करवाने का खर्च 1.5 मिलियन डॉलर से 2.5 मिलियन डॉलर यानी लगभग 13 से 20 करोड़ रुपए तक आ जाएगा। इस बीच priyanka chopra और Nick Jonas अपनी बेटी मालती मैरी को लेकर दूसरी प्रॉपर्टी में शिफ्ट हो गए हैं। जब तक उनकी ये प्रॉपर्टी रिपेयर नहीं होती, दोनों अपनी बेटी के साथ वहीं रहेंगे। कपल अपने काम की वजह से दुनिया भर में ट्रैवल करते हैं, लेकिन उनका घर लॉस एंजलिस में है, जहां वो रहते हैं। हाल ही में Nick Jonas मुंबई के एक म्यूजिक फेस्टिवल लोलापलूजा इंडिया में परफॉर्म करने अपने भाई जो जोनस और केविन जोनस के साथ भारत आए थे। भारतीय फैंस ने दिल खोलकर उनका स्वागत किया और जीजू के नारे लगाए थे। वहीं priyanka chopra अपने हॉलीवुड प्रोजेक्ट्स में बिजी हैं। तो इस खबर पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसे तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.